हेलो गाइस, सभी को मेरा प्यारा सा नमस्कार और स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Mayra vlogs पे। तो आज का जो टॉपिक है वो हमारा है PG Semester-4 का Syllabus Hindihonours जिन लोगों का है उन लोगों का PG Semester-4 में क्या Syllabus है वो आज मैं पेपर क्लियर करूँगी। हमारा Syllabus में चार पेपर है और इस Semester-4 में बहुत कन्फ्यूजन है पेपर को लेके, तो मैं बिल्कुल सारा कुछ क्लियर करूँगी, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्या क्या कन्फ्यूजन है इसमें। और मैं क्लियर कर दूं कि ये विनोबा भावे यूनिवर्सिटी का Syllabus है, तो आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा। तो जैसे कि देख सकते हैं चतुर्थक सेमेस्टर यहाँ लिखा हुआ है, मतलब फोर्थ सेमेस्टर का। तो फोर्थ सेमेस्टर में आपका टोटल Syllabus में आप देखोगे कि सेवन पेपर दिखा रहा है। कितना दिखा रहा है? सेवन दिखा रहा है। जैसे कि सेमेस्टर थ्री में आप लोग रिमाइंड करो, उसमें था आपका टोटल चार पेपर था, लेकिन जो फर्स्ट पेपर था वो हिंदी हटा के आप कुछ भी उसके जगह हिस्ट्री पॉलिटिकल कुछ भी रख सकते थे। तो उसी तरह ये नहीं है, ये उससे थोड़ा अलग बहुत डिफरेंट है चतुर्थक सेमेस्टर में। इसमें आपका टोटल सात पेपर दिखाएगा। तो जो पेपर ये जो फर्स्ट पेपर है, मतलब कि फर्स्ट सेमेस्टर फर्स्ट पेपर का जो एग्ज़ाम आप लिखिएगा, तो उसमें आपको फर्स्ट पेपर में दो पेपर का ऑप्शन दिया जाएगा। आप दो पेपर में से किसी एक पेपर को चूज़ करके आप पढ़ सकते हो, आपको जो पसंद हो, जो आप रखना चाहो। उसी तरह फिर अगला पेपर सेकेंड पेपर है, उसमें भी दो ऑप्शन देगा। ऐसे करके तीन पेपर में आपको दो ऑप्शन दिया जाता है और एक पेपर में जो आपका अनिवार्य है वो सोलह पेपर सबसे, मतलब सोलह पेपर सॉरी, सबसे लास्ट का पेपर जो है तो वो पेपर में कोई चेंजेस नहीं, आपको उसी को पढ़ना, उसमें कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है। पर यहाँ से ले फर्स्ट से लेकर थ्री पेपर तक आपको तीनों पेपर में एक एक ऑप्शन दिए गए, मतलब दो दो पेपर है, दोनों में से आप एक एक चॉइस करके पढ़ सकते हैं। और लास्ट वाला जो पेपर है, सबसे लास्ट चौथा पेपर, उसमें कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है, उसमें जो Syllabus में है वही आपको पढ़ना है। तो चलिए यहाँ पे मैं दिखाती हूँ कि पेपर वन में, फोर्थ सेमेस्टर का पेपर वन में, मतलब कि मतलब कि पेपर तेरह में दो ऑप्शन दिया गया, ठीक है। पेपर चौदह में भी दो ऑप्शन दिया गया, पेपर पंद्रह में भी दो ऑप्शन दिया गया, सिर्फ पेपर सोलह में हमें कोई ऑप्शन नहीं दिया गया। तो पेपर तेरह में कौन-कौन से Syllabus है, दो ऑप्शन कौन-कौन से है वो हम देखेंगे। तो पेपर तेरह में जो पहला है वो दिया गया है Syllabus में आदिकालीन काव्य, जिसमें हमें पढ़ना है अमीर खुसरो की पहेलियाँ, मुकरिया, दो सखुने, पृथ्वीरासों की पृथ्वीऋतु वर्णन। फिर इकाई थ्री में नामदेव भक्ति भावना, पद संख्या एक दो तीन चार पाँच तक। और फिर इकाई फोर में विद्यापति पदावली के नखशिख, पद संख्या दस से बाईस तक।
और इसमें फिर है राम वृक्ष मैनापुरी की बसंत, पंथ संख्या एक सौ चौहत्तर से एक सौ अठहत्तर तक, लोक भारती प्रकाशन इलाहाबाद। तो ये है हमारा पेपर तेरह में फर्स्ट पेपर जो ये Syllabus है। अब इसी में हमें एक और ऑप्शन दिया गया है, एक और पेपर जो दोनों में से हम एक किसी एक को चूज करके हम ले सकते हैं, तो वो भी देख लेते हैं। तो पेपर तेरह में ही जो अगला ऑप्शन दिया गया है वो है छायावादी काव्य, जिसमें आपको पढ़ना होगा छायावाद पृष्ठभूमि एवं परिवृत्तियाँ, छायावाद के नामवर सी राजकमल प्रकाशन नई दिल्ली, फिर सुमित्रा नंदन पंत के प्रथम रसीम, नौका विहार भारत माता, फिर जयशंकर प्रसाद के कामायनी लज्जा सर्ग श्रद्धा सर्ग, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का राम की शक्ति पूजा, सरोज स्मृति, और ये सारे चीज़ को हमें पढ़ना है। तो ये आपका हो गया पेपर तेरह का टू पेपर, जिसमें से आप किसी एक या तो छायावादी या इससे पहले जो पेपर आप देखें वो दोनों में से किसी को आप अपने अनुसार चूज कर सकते हैं। अब देखते हैं पेपर चौदह। पेपर चौदह में जो है फर्स्ट पेपर में है इकाई वन में कबीर परिशिष्ट दो पद संख्या एक सौ साठ से दो सौ तक, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी राजकमल प्रकाशन नई दिल्ली बुक का नाम लिखा हुआ है। फिर इकाई टू में मलिक मोहम्मद जैसी जैसी ग्रंथावली, फिर नागमती वियोग खंड सा आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा नागरी परिणी सभा काशी। फिर इकाई थ्री में सूरदास स्वर्ण मंजूषा पद संख्या एक दो छः सात ग्यारह तेरह चौदह, सा नलिन विलोचना शर्मा केसरी कुमारी मोतीलाल बना, ये बुक का नाम बताया गया है नीचे वाला। फिर है इकाई फोर में तुलसीदास अयोध्या कांड पुष्प वाटिका प्रसंग। तो ये फर्स्ट ऑप्शन दिया गया पेपर चौदह में। अब सेकेंड पेपर देखते हैं इसी का। इसी का अगला पेपर में दिया गया है छायावादोत्तर काव्य के बारे में हम इसमें पढ़ना है, जिसमें इकाई वन में है रामधारी सिंह दिनकर की उर्वशी तृतीय अंग लोक भारती प्रकाशन, लोक भारती प्रकाशन इलाहाबाद। फिर नागा अर्जुन की सिंदूर तक तिलकित भाल प्रेत का बयान कालिदास। फिर अज्ञेय का आशा ध्वीना नदी के द्वीप और धूमिल रोटी और संसद मोचीराम, ये पुस्तक के नाम बताए गए हैं। तो ये है हमारा सेकेंड ऑप्शन। तो ये दोनों में से आपको जो अच्छा लगे उसे आप रख सकते हैं। फिर आगे देखते हैं पेपर पंद्रह। पेपर पंद्रह में भी दो पेपर का ऑप्शन दिया गया। तो पहला है रीतिकालीन काव्य, जिसमें है इकाई वन में बिहारी लाल स्वर्ण मंजूसा, मंगला चरण श्रृंगार और प्रकृति चित्रण सा ये पुस्तक का नाम बताया गया है, ठीक है। फिर है इकाई टू में पद्माकार पद संख्या एक से दस, रीति काव्य संग्रह विजयपाल सिंह लोक भारती, मतलब रीति काव्य संग्रह पढ़ना है विजयपाल सिंह के और लोक भारती प्रकाशन इलाहाबाद, ये बुक का नाम है। फिर इकाई थ्री में है मती राम स्वर्ण मंजूसा, संपूर्ण इसको पूरा पढ़ना है, मतीराम के द्वारा जो रचित स्वर्ण मंजूषा है उसे। फिर है घनानंद के द्वारा जो स्वर्ण मंजूषा है उसे भी पढ़ना है। तो ये हो गया फर्स्ट पेपर हमारा, पेपर पंद्रह का। अब इसका दूसरा पेपर देखते हैं। अगला पेपर में है भारतीय एवं पाश्चात्य काव्य शास्त्र शास्त्र, जिसमें पढ़ना है काव्य लक्षण, काव्य प्रयोजन, काव्य हेतु, काव्य गुण, रस निष्पत्ति, साधारणीकरण, फिर अरस्तु अनुकरण सिद्धांत, विरेचन सिद्धांत, प्लेटो का अनुकरण सिद्धांत, फिलोजाइनिस वेदांत तत्व, इली इलियट परंपरा और वैज्ञानिक प्रज्ञा, फिर है रिचर्स संप्रेषण सिद्धांत। तो ये हमारा पेपर पंद्रह का दो पेपर हो गया, जिसमें से आप एक को चूज कर सकते हैं। पेपर सोलह देखते हैं। पेपर सोलह में जो है इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, यही पेपर आपको पढ़ना है, जिसमें है लघु शोध अथवा कथा साहित्य। लघु शोध के निर्देश या पत्र सौ अंकों का होगा। लघु शोध प्रबंध लेखन सत्तर अंकों का तथा मौखिक तीस अंकों की होगी। इस पत्र का मूल्यांकन विश्वविद्यालय में बाह्य परीक्षक करेंगे और वही इसकी मौखिक भी संपन्न कराएंगे। मतलब कि लघु शोध का जो निर्देश है उसमें आपको एक निबंध भी लिखना होगा जो कि सौ अंक का होगा। इसका मौखिक मतलब आपसे सुना जाएगा जो तीस अंक का होगा, आपको मुंह से सुनाना है बोल के, वो तीस अंक का एग्जाम होगा इसका, ठीक है। जो इंटरनल बोलते हैं ना वो हो जाएगा, ठीक। अब इधर आते हैं इकाई वन इकाई टू में देखते हैं कथा साहित्य। तो इकाई वन में गोदान प्रेमचंद, ठीक है, गोदान पढ़ना जो कि प्रेमचंद द्वारा रचित है। इकाई टू में मेला आंचल, फणीश्वरनाथ रेणु, राजकमल प्रकाशन, नई दिल्ली। इकाई थ्री में गेंद और गोल मूल्य प्रतिक्रियाएं, अवलंब गरीबी का दवा, मेघा प्रकाशन, राधा कृष्ण। इकाई फोर में कहानी विविधा, सात देवी शंकर अवस्थी, चार कहानियां ईदगाह प्रेमचंद के द्वारा, उसने कहा था, चंद्रमा गुलेरी, शरणदाता, अज्ञेय वापसी, उषा प्रियंवदा, ये सारे इकाई फोर में हमें पढ़ना है। तो आप मेरे चैनल पे चेक कर सकते हो, जैसे कि जितना भी जब शुरू से लेकर अंत तक Syllabus है, बहुत सारे वीडियो मेरे चैनल पे अपलोडेड है बिल्कुल अपने सरल भाषा में, ताकि आप अच्छे से समझ सको। जैसे कि फणीश्वरनाथ रेणु भी अपलोडेड है, फिर आपका ईदगाह प्रेमचंद कहानी भी अपलोडेड है, उसने कहा था वो भी अपलोड है मेरे चैनल पे। बहुत सारे ऐसे टॉपिक आए, हिंदी आलोचना जो थी वो सारे भी अपलोड है। बहुत सारे ऐसे टॉपिक आए जो मेरे वीडियो पे अपलोड है। आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो, तो मैं वहाँ पे लिंक शेयर कर दूंगी जो अपलोड है, और नहीं होगा तो फिर अपलोड भी कर सकती हूँ, क्योंकि मैं बिल्कुल अच्छे अपने आसानी भाषा में समझाती हूँ ताकि आपको अच्छे से दिमाग में घुस जाए और आप एग्जाम में अच्छा से लिख लिख पाओ। और मैं ट्रिक भी बीच में बताते जाती हूँ कि आप कैसे लिखोगे, लॉन्ग कैसे बना सकते हो क्वेश्चन को। तो जो भी है, अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ प्यारे प्यारे कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिए। मेरे चैनल को बहुत सारा प्यार और सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइए अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो, क्योंकि आप ही लोग तो लोकल है, मैं भी बिनवा विनोबा भावे यूनिवर्सिटी से ही पढ़ाई करती हूँ, तो लोकल लोकल का ही सपोर्ट नहीं करेगा तो कौन करेगा। तो प्लीज़ सपोर्ट तो बनता है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय बाय।